हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10 channel पर, जहाँ टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो भैया आप लोगों के एग्जाम्स शुरू होने वाले हैं। ऑन एन एवरेज देखा जाए तो 15 फरवरी को आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है जी। कुछ स्कूल पहले कर रहे हैं, कुछ स्कूल बाद में कर रहे हैं। आ, तो मोटा-मोटा बात यही है कि कमिंग जो मंथ है, यानी जो फरवरी मंथ है, वहाँ पर आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। तो अब एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, सिलेबस ऑलमोस्ट हम लोगों ने पूरा कर लिया है अपना, ठीक है जी। ऑलमोस्ट नहीं, हमने तो पूरा ही कर लिया है, ठीक है जी। जो मेजर चैप्टर्स थे मैंने सारे के सारे करा दिए, यूक्लिड वगैरह अगर आप कहोगे तो मैं करा दूंगा। लेकिन आज जैसा कि आप देख पा रहे हो, बच्चों को दिक्कत कहाँ हो रही है। भैया देखो, ऑफलाइन टीचर हूँ, बच्चों से रूबरू होता हूँ। आ, देखो, एक फ़ायदा हमको ऑफलाइन टीचर होने का क्या मिलता है, वैसे तो बहुत ही सारे फ़ायदे हैं। एक फ़ायदा क्या है जो हम ऑनलाइन वाले बच्चों तक ये बात पहुंचा सकते हैं कि हम फील कर पा रहे हैं कि बच्चों को क्या चाहिए इस वक्त। डेट्स हमें पता होती हैं कि किस, मतलब ऑन एन एवरेज हर एक बच्चे का पेपर कब स्टार्ट होने वाला है, यूजुअली स्कूल क्या दे रहे हैं पेपर के अंदर, क्या पेपर पैटर्न रह रहा है, क्या स्कूलों ने डिलीट कराया एडिशनल, क्या ऐड कराया एडिशनल, तो सब कुछ पता होता है हम लोगों को। तो यहाँ पर अब जो सबसे ज़्यादा गंभीर बात सामने आई वो ये थी कि बच्चों से MCQs में दिक्कत आ रही है। जो पहला सेक्शन है हमारा, जो 20 MCQs आएंगे जिसमें से दो एजर्शन रीजनिंग रहने वाले हैं, वहां पर बच्चे कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं दिक्कत में हैं। मतलब सवाल आता हुआ वो गलत करके आ रहे हैं। क्यों? एक तो वो मिक्स है, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड है, मतलब आसान क्वेश्चन को भी वो क्या करके आ रहे हैं, गलत करके आ रहे हैं। तो आज मैं कोशिश करूंगा ऐसे और भी सेशंस लेकर आएंगे। केस स्टडी में उनको दिक्कत हो रही है तो अगला सेशन मेरा केस स्टडी का होगा, फिर दोबारा से 50 MCQs का होगा। लग गया हूं तुम्हारे पीछे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस कराने के लिए, ठीक है ना। अच्छा, कई बच्चे ये सोच रहे हैं कि हम नाइन्थ में लाइव क्यों नहीं आ रहे। ये बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखो, टेंथ और ट्वेल्थ को ही लाइव क्यों पढ़ाया जाता है, नाइन्थ और इलेवेंथ को लाइव इतना ज़्यादा क्यों नहीं पढ़ाया जाता? उसका कारण है। देखो, कारण मेरी समझ में ये है कि नाइन्थ के बच्चों के पेपर की डेट्स अलग-अलग होती हैं, करिकुलम अलग-अलग है, ठीक है ना। लेकिन टेंथ और ट्वेल्थ की डेट सेम है, सब कुछ बिल्कुल एकदम फिक्स पैटर्न पे चलता है, क्योंकि वो सीबीएसई द्वारा कंडक्ट किया जाता है। तो नाइन्थ और ट्वेल्थ, नाइन्थ और इलेवेंथ का जो बच्चा होता है, अभी फिलहाल हम आपकी बात करते हैं, नाइन्थ की बात करते हैं, तो मान लो अगर कल उसका हिंदी का पेपर है तो वो आज लाइव में नहीं आएगा, उसका टाइम वेस्ट हो जाएगा, उसको लगेगा कि मेरा छूट गया है, तो उसको रिकॉर्डेड दो। रिकॉर्डेड देने से क्या होगा कि उसको जब भी उसको कन्वीनियंट होगा, जब उसका मैथमेटिक्स का पेपर होगा तब वो उसको उठाएगा, या अभी पेपर दूर है तो वो सारा सब्जेक्ट कर पाएगा, ठीक है जी। I hope आप हमारी फ्रीक्वेंसी मैच कर पा रहे होंगे। तो आज के लेक्चर के अंदर मैं 50 MCQ कराने वाला हूं, ठीक है जी। बहुत ज़्यादा भयंकर नहीं होंगे लेकिन अच्छे होंगे। भयंकर इन द सेंस कुछ क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, सीरियसली बहुत अच्छे हैं, और ये स्कूलों में आए हुए हैं, गवर्नमेंट और केवी यहाँ के स्कूलों में आए हुए हमारे जोन के क्वेश्चन है। तो यानी सीधा सीधा गवर्नमेंट का बच्चा जब अगर ये क्वेश्चन कर रहा है तो समझ जाओ कि क्या सोच चल रही है सीबीएसई की। ओके, पहली बात। बाकी it depends on school to school also, आपको पता ही है, नाइन्थ स्कूल टू स्कूल पर डिपेंड करेगा। तो आज मैं कराने वाला हूं 50 धमाकेदार mcq क्वेश्चन, उनको कई क्वेश्चन को करने की ट्रिक दूंगा। बाकी कोई श्योर शॉट ट्रिक नहीं होती 20 के 20 ठीक कैसे करें। तो एक सर्च आ रहा है कि 20 के 20 mcq ठीक कैसे करें, ऐसी कोई श्योर शॉट हमारे पास, किसी के पास भी कोई ट्रिक नहीं है। बस आज मैं कहूँगा पूरी NCERT से उठा रखे हैं, NCERT, यस, पूरी NCERT नहीं, NCERT। तो पूरे NCERT से हमने 50 क्वेश्चन उठाए हैं और ऐसे ही एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन लेकर आऊँगा और फिर 50 क्वेश्चन और लेकर आऊँगा आपके mcq के ही। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू करते हैं। अच्छा, एक लास्ट बात और करेंगे शुरू करने से पहले, कितना समय लगना चाहिए एक mcq को क्रैक करने के लिए? फिर कहूँगा depend on question to question, लेकिन बहुत ज़्यादा समय भी नहीं आपने वेस्ट कर देना वहाँ पर, वरना पेपर पूरा नहीं होगा। अगर वो क्रैक नहीं हो रहा तो आगे बढ़ जाओ, ठीक। और लास्ट में कोई ना कोई ऑप्शन तो छोड़ कर आओ, क्योंकि आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो something is always better than nothing. क्या पता वो तुक्का ही फिट हो जाए, पहली बात। वैसे तो मैं कहूँगा नहीं कि तुक्का लगाओ, लेकिन जब कोई ऑप्शन ना हो तो लगा लेना चाहिए। उसके बाद आ, मेरा ऐसा मानना है कि एक नंबर के क्वेश्चन में मैक्सिमम आपको एक मिनट लगना चाहिए। तो आज ये 50 mcq हैं, तो हम कोशिश करेंगे पूरा लेक्चर एक घंटे में ख़त्म हो जाए, ठीक है जी। लेकिन मैं आपको समझा समझा के कर रहा हूँ, चीज़ों को बता बता के कर रहा हूँ, तो यहाँ पर थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा। लेकिन आप जब क्रैक करोगे तो एक मिनट मैक्सिमम मान के चलो, उससे ऊपर लग रहा है तो फिर हम बाद में उस क्वेश्चन पर जा सकते हैं जब हम अटेम्प्ट कर रहे होंगे पेपर को। चलो जी, बढ़ेंगे आगे बहुत ही बढ़िया से। पहला प्रश्न कह रहे in figure this A B जो है वो बीई के परपेंडिकुलर है, यानी ये 90 डिग्री का है बेटा, ठीक है जी। कलर चेंज कर लेता हूं, ये 90 डिग्री का है, यहां पर ये भी 90 डिग्री का है। बीसी जो है वो डीई के बराबर, ये छोटी सी साइड इसके क्या दे रखी है बेटा, बराबर दे रखी है। उसके बाद जो ए बी है यानी जो ये है वो इसके बराबर दे रखा है। तो आपको बताना है कि जो ए बी डी ट्रायंगल है, ए बी डी ट्रायंगल है, वो किसके कॉन्ग्रुएंट होगा, वो किसके कॉन्ग्रुएंट होगा। ऑब्वियस सी बात है, देखो अगर हम ये वाली साइड दोनों में ऐड कर दें तो ये वाला ट्रायंगल इस वाले ट्रायंगल के क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट। एफ ई सी के क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट। तो देखो नाम is very important, A B D बोला ना, ए बी डी बोला तो एफ ई सी होगा, कॉरेस्पॉन्डिंग वर्ड आना चाहिए, A B C एफ ई सी, ठीक है ना, क्योंकि ए बी के कॉरेस्पॉन्डिंग एफ ई है, बी सी के कॉरेस्पॉन्डिंग ई सी है, ठीक है ना, और एंगल बी के कॉरेस्पॉन्डिंग ई है। तो कॉरेस्पॉन्डिंग वर्ड को आपने बिल्कुल ढंग से रिप्रेजेंट करना है, एफ ई सी आएगा, ई एफ सी नहीं होगा, ई सी एफ नहीं होगा, एफ ई सी होगा। कई बच्चों को लगता है ये एक ही बात है, ट्रायंगल का नाम यस एक ही बात है, लेकिन जब हम कॉन्ग्रुएंसी लिखते हैं तो दोनों को आपने कॉरेस्पॉन्डिंगली शो करना होता है, ठीक है जी, ओके डन है, आगे बढ़े। तो ये ऑप्शन था हमारा डी ऑप्शन। आगे बढ़ेंगे, Diagonal of a rectangle is inclined to one side of a rectangle at 25 degree. तो एक रेक्टेंगल है, उसका जो डायगोनल है वो एक साइड पर 25 डिग्री बना रहा है, एक साइड के साथ। Acute angle between the diagonal is, देखो अब आपको एक्यूट एंगल निकालना है, ये वाला एंगल, ठीक है जी। अच्छा अब देखो जो डायगोनल, अब देखो छोटी छोटी ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा ओरली, तो इसको ढंग से समझना है। आप देखो diagonals of a rectangle equal होते हैं, ठीक है जी, तो उसका जो आधा होगा वो भी इक्वल होगा, यानी ये दोनों बराबर हो गए। अब ये दोनों बराबर हो गए तो ये 25 है बच्चों, तो ये भी 25 होगा। Angle opposite to equal sides are equal. जब पूरे डायगोनल बराबर है तो आधा भी बराबर होगा, डायगोनल बाइसेक्ट भी करते हैं। तो अगर ये 25 है तो ये भी 25, तो एंगल सम प्रॉपर्टी लगा के ये कितना आ गया बेटा, 130 डिग्री आ गया। तो ये लीनियर पेयर से कितना आ गया, 50 डिग्री। अब आप ये लीनियर पेयर से निकालो या एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी से निकालो, आएगा वो 50 डिग्री। एक्यूट एंगल बताना है, ये ऑब्ट्यूज आया, एक्यूट एंगल बताना है, यानी कि 50 डिग्री, ठीक है जी। इस प्रकार से काम चलना है, समझ में आई बात? चले आगे और देखो, bisector of any two adjacent angles of parallelogram intersect at, देखो एक पैरेललोग्राम ले लिया A B C D, bisector of any two adjacent angles, ये एडजेसेंट ये एडजेसेंट, आपको बताना है ए पी बी का क्या एंगल होगा। देखो ये एंगल पूरा का पूरा ए प्लस पूरा का पूरा बी का सम कितना होगा, 180, जिसको आप एडजेसेंट एंगल्स या को इंटीरियर एंगल्स कहते हो। इन पूरे का जो सम होगा वो कितना होता है बच्चों, 180 डिग्री। ओके, एंगल ए, अच्छा इसको 1 ले लेते हैं, इसको 2 ले लेते हैं, बाइसेक्टर है तो एंगल ए को क्या ले सकता हूँ, ट्वाइस ऑफ 1 एंड इसको ट्वाइस ऑफ 2, तो 2 कॉमन लेके काट दिया, एंगल 1 प्लस 2 क्या आ गया, 180 बाई 2, तो एंगल वन प्लस टू कितना आ गया बेटा? 90 डिग्री। ठीक है जी, अब angle one plus two plus angle A P B का सम कितना आया बेटा? 180। एंगल सम प्रॉपर्टी, इनका सम कितना है? 90। ये पूरा समझा रहा हूं, आप तो ओरली कर सकते हो कि ये दोनों 90 आ गए तो ये भी कितने का बचेगा बेटा? 90। मैं तो आपको बस समझा रहा हूं कि अगर घर पे बैठो और दोबारा से इसको करो तो आपको रीजन समझ में आ जाए। 90 डिग्री आ गया। ठीक है जी, इन दोनों का सम कितना था? 180, आधों का सम कितना हो जाएगा? 90। इस ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाया तो ये भी कितना आ गया बेटा? 90 डिग्री। तो option is D option. Sorted, clear है? आगे बढ़े, चलो। The radius of a circle is 13 and the length of one of its chord is 10. एक सर्कल ले लो, एक कॉर्ड है, रेडियस कितना दिया हुआ है? 13, ओ ए बी, और कॉर्ड की लेंथ है 10। Distance of the chord from the centre ये बताना है। ठीक है जी, अब देखो तो ये 5 और 5 हो जाएगा। डिस्टेंस हमेशा परपेंडिकुलर होता है बेटा, और perpendicular from centre to the chord bisects the chord, यानी ये 5 और ये 5 हो जाएगी। आपको ओसी की वैल्यू निकालनी है तो पाइथागोरस थ्योरम आप लगा सकते हो। तो जो आपका एओ का स्क्वायर है वो ओसी का स्क्वायर प्लस एसी का स्क्वायर हो जाएगा। 169 ओसी का स्क्वायर प्लस 25 हो गया, इधर आया 144 का अंडर रूट ओसी आ गया, तो ओसी की वैल्यू क्या आ गई बेटा? 12 सेंटीमीटर, यानी आपका आंसर आ गया बी ऑप्शन। क्लियर है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई मुश्किल नहीं है, बस आपको कॉन्सेप्ट देखो, फोकस आपने करना क्या है आज के इस पूरे लेक्चर में कि क्वेश्चन पढ़ते ही कॉन्सेप्ट कैसे क्लिक करे कि अच्छा हाँ ये तो उस चैप्टर का क्वेश्चन है और ये वाला कॉन्सेप्ट उसमें लग रहा है। यही पूछ रहा है आपसे 20 क्वेश्चन में कि आप बच्चा क्वेश्चन पढ़े, कॉन्सेप्ट क्लिक हो जाए और वो लगा दे, यही काम है और कुछ नहीं है। ठीक है ना, क्योंकि याद थोड़ा ना करेंगे मैथमेटिक्स में। इन अ गिवन फिगर, ये फिगर है बेटा, आपको एसीबी एंगल निकालना है, जबकि एओबी जो है, ओएबी जो है वो 40 डिग्री का है। ये आपको 40 डिग्री, मैं दोबारा से फिगर रिकंस्ट्रक्ट कर देता हूं, अगर आपको थोड़ी सी ब्लर दिख रही है तो ये आ गया, वैसे ब्लर नहीं दिख रही होगी, हाँ सही एकदम ठीक ठीक दिख रही होगी, लेकिन फिर भी बना दिया। ए है, ये आ गया बी, ये आ गया ओ, ये आपको 40 दिया हुआ है, आपको ये वाला एंगल निकालना है। ठीक है जी, देखो अभी अगर सेंटर है बेटा तो ये और ये बराबर होंगे, रेडियाई ऑफ सेम सर्कल। ये 40 है तो ये कितना होगा बेटा हमारा 40 होगा, 40 40 ये कितना हो गया जल्दी बताएंगे, 40 40 ये आ गया हमारा 100 डिग्री एंगल सम प्रॉपर्टी। समझ रहे हो, ये 40 है, ये 40 है, तो ये कितना आ जाएगा बेटा 100 डिग्री। और अगर ये 100 है तो ऊपर वाला कितना होगा बेटा 50 होगा। 50 क्यों होगा जल्दी जल्दी बताओ।
डिग्री मेजर थ्योरम, एक आर्क जब सेंटर पर एंगल बनाती है वो हमेशा डबल होती है at remaining part of the circle पर, ठीक है जी। तो ये 40, ये 40, एंगल सम प्रॉपर्टी से ये 100 आया, ये 100 है तो ये कितना आएगा बेटा हमारा 50 डिग्री का आएगा। ऐसे ही सोच के जल्दी से आपको टिक कर देना है, प्रेजेंटेशन थोड़ा ना देनी है आपको, आपको रिप्रेजेंट नहीं करना क्वेश्चन को, आपको सिर्फ mcq में टिक करके आना है, ये ऑप्शन लिख कर आना है अपनी रूल शीट्स पर, ठीक है जी। ओके डन है, आगे देखेंगे। Perimeter of an equilateral triangle is 60 metre, area क्या होगा? देखो पेरीमीटर, पहले तो फॉर्मूला पता होना चाहिए ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, वो होता है बेटा 3 इंटू साइड, और वो कितना दिया हुआ है 60, तो साइड कितनी आ गई बेटा 20 सेंटीमीटर। अब आपको निकालना है एरिया। अब एरिया निकालने के लिए हिरॉन का इस्तेमाल ना करें। Area of equilateral triangle root three by four side का स्क्वायर। अच्छा एक बात बताऊं, मैंने अभी तक अपने ऑफलाइन वाले बच्चों में कम से कम 15 से लेकर 20 क्वेश्चन पेपर देखे होंगे। अगर मैं 15 का एवरेज लेकर चलूं तो 10 क्वेश्चनों में, 10 पेपर्स में इक्विलेटरल ट्रायंगल का mcq जरूर आया है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का mcq चाहे किसी भी फॉर्म में, आज के ही इस पूरे उसके अंदर लेक्चर में 3 ऐसे क्वेश्चन है, 50 में 3 बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखेंगे, root three by four, side कितना है बेटा अपना 20, उसका स्क्वायर मारेंगे, कितना आया बेटा 400, कट किया, answer is hundred root three centimetre square, hundred root three centimetre square, D option, ठीक है ना। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे जी, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की मिड वैल्यू दे रखी है 10 और विड्थ दे रखी है 6, तो अपर लिमिट, मैंने स्टैट्स पढ़ाया था आप लोगों को, तो वहां पर मैंने अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों का फॉर्मूला बताया था। मैंने कहा था mcq में मान लो ये क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, और ये भी अक्सर हर एक पेपर में दिखता है। तो अपर लिमिट का फॉर्मूला आपको मैंने बताया था क्या होता है, <clears throat> वो होता है, आ, हमारी mid value plus half of width, और अगर लोअर लिमिट होता तो माइनस हाफ ऑफ विड्थ हो जाता। मिड वैल्यू क्या है आपकी mid value, mid value is, uh, 10 and width है आपकी 6, तो यहां पर आ गया जी आंसर आपका 13। क्या आ गया 13। इतना ही सिंपल क्वेश्चन है, बस फॉर्मूला याद होना चाहिए। जिस बच्चे को फॉर्मूला याद नहीं होगा तो इतना आसान क्वेश्चन छोड़ कर आएगा वो। इसलिए फॉर्मूले की बुकलेट्स भी आप लोगों को बनानी चाहिए थी, पहले से ही कह रहा हूं मैं आपको।
इसको सॉल्व करेंगे वैल्यू ऑफ दिस 54 अपॉन में 250 का क्यूब रूट, ये 3 नहीं है, क्यूब रूट है, ठीक है ना। अब कई बच्चों को ये मैंने ऑफलाइन के मॉक टेस्ट में दिया था ये क्वेश्चन, ठीक है ना। अब बच्चे कहीं तो मैं उठ के आगे sir this is question is wrong, क्योंकि 54 किसी का भी क्यूब नहीं होता और 250 भी नहीं होता। लेकिन आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि ये पहले लोएस्ट टर्म में तो कर लो मेरे भाई, ठीक है जी। ये आए थे 27 और ये आया 125, 27 और 125 क्यूब रूट। 27 किसका क्यूब होता है? 3 का, और ये किसका होता है? 5 का। आंसर आ गया थ्री बाय फाइव। सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है जी। देखने में कठिन है लेकिन है ये बहुत सरल, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है जी। पहले हमने इसको लोएस्ट टर्म में किया, 27 किसका स्क्वायर क्यूब रूट होता है बेटा? 3 का, तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया? 3, और ये किसका होता है? 5, तो लिख दिया हमने 5। और देखो, हाँ, सम ऑफ 0.3 बार एंड 0.2 बार, तो देखो x क्या हो गया? 0.3 बार प्लस 0.2 बार, तो 0.3, चलो 0.5 बार ही लिख दे सीधा, इतना समझ पाई पाई रहे होगे। क्या आ गया? 0.5 बार, यानी 0.555 सो ऑन। किससे मल्टीप्लाई करते हैं बेटा? बार के नीचे जितने नंबर होंगे, बार के नीचे एक नंबर है तो 10 से मल्टीप्लाई करोगे, तो ये आ गया आपका ten x five point five five so on. क्या करोगे आप बेटा? Subtract. This is the proper way. अब देखो 50 mcq क्वेश्चन कर रहे हैं तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि मोटा मोटा 30 कॉन्सेप्ट रिवाइज हो रहे हैं, तो चाहे आते भी हो ना फिर भी देखना चाहिए इस लेक्चर को, ठीक है जी। सब्ट्रैक्ट करोगे क्या आ गया? नाइन एक्स, क्या आ गया बेटा? 5। एक्स की वैल्यू क्या आ गई? फाइव बाय नाइन। क्या किया? 10 में से एक्स गया 9 आ गया, और 5.55 में से 0.55 गया तो 5 बचा, तो x की वैल्यू आ गई बेटा हमारे पास फाइव बाय नाइन, यानी B option. Got it, clear है? कई बच्चे कहेंगे सर हम क्या इसको अलग कर लें और इसको अलग कर लें तो भी आंसर आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। Three by nine, two by nine, five by nine. Okay done. Tenth question, which of the following is the equation of a line parallel to y axis? Parallel to y axis का मतलब है कोई लाइन ऐसे ऐसे पास आउट हो रही हो या ऐसे ऐसे पास आउट हो रही हो, तो y is equals to zero जो होती है वो तो x axis होती है, तो ये वाला ऑप्शन तो नहीं है। X plus y is equals to z, ऐसा तो हमने कुछ पढ़ा ही नहीं, तीन वेरिएबल आ गया, ये भी नहीं है। Y is equals to x हमेशा ओरिजिन से पास आउट करेगी, तो ये भी नहीं है। बची x is equals to a, यही तो बताया था ना, अगर ये a होगा तो यहीं से तो जाएगी। X is equals to five, x is equals to minus two, parallel to y axis होती है। ये हमने पढ़ा था एक्सरसाइज 4.4 के अंदर। अब देखो 4.4 का कॉन्सेप्ट किस तरीके से पूछा गया आपसे, बात समझ में आई? आगे बढ़े, देखो If these two coordinates equal दिए हुए, देखो अगर दो कोऑर्डिनेट बराबर होंगे ना तो उनका एब्सिसा भी बराबर होगा और ऑर्डिनेट भी बराबर होगा। क्या क्या रखा है? X plus two comma four is equals to five comma y minus two, तो एब्सिसा बराबर होगा और ऑर्डिनेट बराबर होगा। X plus two is equals to five, x की वैल्यू कितनी आ गई? तीन। Four is equals to y minus two, तो y की वैल्यू क्या आ गई? छः। तीन और छः, तीन और छः, तो x तीन y छः, हमारा ऑप्शन आ गया बच्चों सी ऑप्शन। रैपिडली सॉल्व करना है, रैपिडली, जितना जल्दी हो सके आपको क्वेश्चनों को सॉल्व करना है, लेकिन समझदारी से, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। How many line passes through two distinct point, Euclid chapter number पांच का क्वेश्चन है। मैं यहां पे दो पॉइंट बना दूं, कितनी लाइनें क्रॉस कर लोगे इनसे? कितनी लाइंस? आंसर इज ओनली एक ही लाइन जाएगी। इनसे कितनी लाइन जाएगी? ओनली वन लाइन, सिंपल सी बात है। कितनी लाइन जाएंगी बेटा? वन। कॉन्सेप्ट समझो। अब देखो यहाँ पे यूक्लिड से क्वेश्चन आया ना, तो मान के चलना कि यूक्लिड से और भी क्वेश्चन आ सकते हैं और आते हैं। चलिए, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, धमाकेदार क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कह रहे x by y plus y by x की वैल्यू है बेटा माइनस वन, तो एलसीएम ले लो, x कॉमा वाई, x इससे मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, वाई इससे multiply y square equals to minus one, x square plus y square is equals to minus x y, minus x y यहां पर आके हो जाएगा x square plus y square plus x y equals to zero. ये आ गया बेटा हमारा, ठीक है जी, बात समझ में आ गई। अब देखो x cube minus y cube क्या होता है, x minus y x square plus y square plus x y. ये आइडेंटिटी तो याद ही होगी भाई, आइडेंटिटी याद करना तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है। तो यहां पर आया हमारा x माइनस वाई कुछ भी हो, इसकी वैल्यू क्या है? शून्य, तो कुछ भी मल्टीप्लाई करोगे तो शून्य आ गया, तो x cube minus y cube की वैल्यू क्या आ गई? शून्य, यानी जीरो डिग्री। क्या आ गई? जीरो। बात समझ में आ गई, सिंपल है। चले आगे, आगे देखेंगे। वाह, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी, मतलब सारे ही अच्छे हैं, ये कुछ ज्यादा अच्छे हैं। कह रहे इसको फैक्टर बताओ, फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन से भी क्वेश्चन बहुत आते हैं। वन प्लस थ्री वाई का whole square plus nine y square, इसको क्या लिख सकता हूँ बेटा, थ्री वाई का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। नाइन वाई स्क्वायर किसका होल स्क्वायर होगा, थ्री वाई का, और वन वन का होगा। तो वन प्लस थ्री वाई का स्क्वायर प्लस यह है बेटा ए प्लस बी और a minus b, got it, a square minus b square की आइडेंटिटी लग गई। अब यहाँ पर देखोगे तो कॉमन आ रहा है, क्या कॉमन आ रहा है, ध्यान से देखना, आपका ये और ये क्या आ रहा है common, one plus three y एक कॉमन आ गया, क्या बचा हुआ बेटा वन प्लस थ्री वाई, और यहाँ पर आया three y minus one, got it, yes और नो। तो एक फैक्टर आया वन प्लस थ्री वाई, यहाँ से वन से वन कटा, क्या आया बेटा सिक्स वाई। अब देखो मैंने ऑप्शन अभी तक नहीं देखे, आप ये भी देख रहे होगे I am, चलो यार अब आप मेरे से बोलो सर आप तो टीचर हो, आप तो पंद्रह साल से पढ़ा रहे हो, ऐसा एटीट्यूड होना चाहिए। ऑप्शन बाद में देखेंगे, ऑप्शन तब देखेंगे जब हम फंस गए हों, फंस, जब हम फंसते हैं तब ऑप्शन पे जाएँगे कि यार क्या हो सकता है, क्या हटाऊं क्या बचाऊं। लेकिन यहाँ पर अब हम देखो दोनों ऑप्शन निकाले हमने, ये दोनों ही फैक्टर हैं, इनमें से दो में से कोई भी एक जवाब मिल जाए हमारा आंसर आ जाएगा, दोनों नहीं होंगे। वन प्लस थ्री वाई मेरे को दिख रहा है तो मैं इसको क्या कर दूँगा, टिक कर दूँगा, वन प्लस थ्री वाई ये क्या पता आपको सिक्स वाई दिख रहा होता या टू वाई दिख रहा होता या सिर्फ वाई दिख रहा होता तो वो भी यहाँ पर ऑप्शन होता, तो उसको भी टिक कर सकते थे। क्लियर है, डन है। चले मिरर इमेज, मैं तो कहता हूँ कि भैया एक मिरर इमेज का क्वेश्चन जरूर आएगा। मिरर इमेज, तो इसकी मैं ट्रिक दे देता हूं आपको। मिरर इमेज का पता ही होगा कि जैसे नाइन कॉमा माइनस एट है, नाइन कॉमा माइनस एट इधर लाई करेगा, और अगर एक्स एक्सिस पर होगा तो मिरर इमेज इधर आएगी, वाई एक्सिस होगा तो इधर आएगी। तो यहाँ पर आपको दे रखा है plane mirror as a y axis, ये दे रखा है। तो कहाँ बनेगी इमेज, यहाँ पर, तो ये माइनस नाइन माइनस एट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, माइनस नाइन माइनस एट। तो ट्रिक क्या बता रहा था मैं आपको, ट्रिक ये है कि अगर वाई एक्सिस प्लेन मिरर होगा तो सब कुछ सेम रहेगा, एक्स वाले का साइन बदल दो, एक्स वाले का साइन बदल दो और ढूंढ लो, ठीक है जी। और अगर आपका मिरर इमेज बनेगी एक्स एक्सिस पर, ये तो वाई है ना, एक्स एक्सिस पर, तो वाई का साइन चेंज कर दो, एक्स को सेम रखो, ठीक है जी। याद रखना अगर वाई होगा, वाई होगा तो एक्स का साइन, एक्स का साइन चेंज करना है, ठीक है जी। और अगर अपोजिट कर दो, अगर एक्स एक्सिस होगा तो वाई का साइन चेंज करना है। क्लियर है, डन है। एक्स माइनस टू इसका फैक्टर दिया हुआ है, तो के की वैल्यू क्या होगी, अगर फैक्टर है तो रिमाइंडर शून्य आएगा, ठीक है जी। देखो 2.2 या 3 का क्वेश्चन आया, 3 का ही है ये। और जी एक्स क्या दिया हुआ है बेटा आपको, x minus two, x minus two को जीरो पुट करेंगे यहाँ पर यह आ गया टू, फाइव इंटू टू का square into two minus eighteen, कितना आया बेटा ये इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, जीरो। जब एक जी एक्स पी एक्स का फैक्टर होता है तो रिमाइंडर क्या आता है, जीरो आता है। कितना हो गया बेटा ये, ये हो गया हमारा twenty minus two K minus eighteen equals to zero, two is equals to two K, तो के की वैल्यू क्या आ गई बेटा, वन आ गई। के की वैल्यू वन, यानी आ गया हमारा बी ऑप्शन। क्या आ गया, बी ऑप्शन। समझ गए, सिंपल सा क्वेश्चन है। Coordinate of a point which lies on y-axis at a distance of 4 unit in the negative direction of y-axis. यहाँ माइनस फोर पे जो लाई करेगा उसके कोऑर्डिनेट के पॉइंट क्या होंगे, zero comma minus four. Chapter three तो है ही आसान, उसके क्वेश्चन तो बहुत ही आसान होते हैं, ठीक है जी, चाहे वो क्वेश्चन आ जाए चाहे mcq आ जाए, चैप्टर थ्री तो हमारा फेवरेट है, बहुत ही आसान है, ठीक है ना बेटा। तो ये आ गया हमारा जीरो कॉमा माइनस फोर। आगे बढ़ते हुए, an exterior angle of a triangle is 80 degree, साथ साथ बनाएंगे। एक एक्सटीरियर एंगल 80 डिग्री है, रफली बना लो। And the interior opposite angles are in the ratio of one ratio three, यानी अगर एक x है तो दूसरा क्या है बेटा, थ्री एक्स है। लेट रेशियो बी x, मन में करेंगे ना, लिखने की क्या ही जरूरत है। अब आपको पता है x प्लस थ्री एक्स का जो सम है वो 80 के बराबर होगा, एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। यह आ गया four x is equals to eighty, x की वैल्यू क्या आ गई भैया, 20। अब x की वैल्यू 20 है, आपको दोनों एंगल बताने हैं। 20 तो पहला एंगल आ गया हमारा 20 और सेकंड एंगल आ गया थ्री इंटू ट्वेंटी, कितना आ गया बेटा हमारा, 60 आ गया। क्या आ गया, 60। अब कॉमन सेंस तो ये कहती है कि वही आंसर होगा जिनका सम 80 होगा, तो इस सारे तामझाम की जरूरत नहीं थी, यहां ऑप्शन की जरूरत थी हमको। लेकिन ऐसा नहीं, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट किया हमने। इनका सम कितना आ रहा है, 120, इनका सम तो बहुत ज्यादा, इनका सम भी बहुत ज्यादा, तो क्या बचा आंसर ये। हमें ऐसे दो एंगल्स चाहिए थे जिनका सम कितना आना चाहिए, 80 डिग्री आना चाहिए। तो ऑप्शन ही एक ही है, हाँ या ना, ऑप्शन ही एक है। आगे बढ़ेंगे, एजर्शन रीजनिंग पे देखते हैं एक आध question. Point zero zero lies in first quadrant, no, first quadrant में थोड़ा लाई करता है। Zero zero lie on the both axis, yes. A is false, R is true, A is false, R is true. ठीक है जी, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बहुत बचकाना चैप्टर है, ठीक है ना, लेकिन मिरर इमेज उसी से ही आया, वो एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कोलिनियर प्रूफ करना एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बाकी सब तो आसान है। आगे देखेंगे, in triangle A B C, A B A C बराबर है, एंगल बी 50 है तो एंगल सी भी 50 का होगा। देखो एक ट्राइंगल है ए बी सी, ए बी ए सी के बराबर है, ए 50 का होगा, ये भी कितने का होगा, 50 का, यस और नो? यस, ये भी कितने का होगा हमारा, 50 का होगा, क्योंकि angle opposite to equal sides are equal. तो ए क्या है, ट्रू है। Angle opposite to equal side of a triangle are equal, बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो both assertion and reason are true and reason is a correct explanation of assertion. ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया, तो ए ऑप्शन भी आ गया। ओके, चले आगे बढ़ेंगे। 21, which of the following algebraic expression is not a polynomial? Polynomial नहीं, देखो पॉलिनोमियल की क्या होता है, जो पावर होनी चाहिए ना, कंडीशन देख लो, रिवाइज कर लो, पावर जो होनी चाहिए ना वो एक होल नंबर होनी चाहिए, वो फ्रैक्शन, इंटीजर ये सब नहीं हो सकती। जैसे यहाँ पर 2 और 1 है तो ये पॉलिनोमियल है, ये भी क्या है, पॉलिनोमियल है, यहाँ पर भी 3 2 1 है, ये पॉलिनोमियल है, लेकिन यहाँ पर देखो पावर क्या आ गई, तो ये पॉलिनोमियल नहीं है। तो हमारा आंसर आ गया ये कि ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। कांस्टेंट, अ, वेरिएबल की जो पावर होनी चाहिए वो एक होल नंबर होनी चाहिए, 0 1 2 3 4 5 6, वो कभी भी नेगेटिव, फ्रैक्शन, डेसिमल इनमें नहीं होनी चाहिए। गॉट इट, क्लियर है? चले आगे। ये तो हमने फर्स्ट एक्सरसाइज यानी 2.1 में ही पहला क्वेश्चन में ही सीख लिया था। Okay, point minus two comma three lies in, जल्दी जल्दी यार, अब ना तुम लोग बताओ यार कमेंट सेक्शन में फटाफट से जल्दी जल्दी कि कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा। बिल्कुल जी, सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा, बिल्कुल सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। यूक्लिड पॉस्टुलेट 1 क्या कहता है, straight line may be drawn from any point to any another point. ठीक है जी, terminating line can be produced indefinitely, all right angles, हाँ जी, तो क्या है, हाँ जी ये वाला होता है ना पॉस्टुलेट। देखो इसको याद करना पड़ेगा आपको, पॉस्टुलेट लाइन वाइज याद करने हैं और जो आपका, अ, एक्सियम्स हैं वो आप डायरेक्ट कैसे भी याद कर सकते हो। क्लियर है? चले आगे देखें। Rational number between one by two and one by three. देखो वन बाई टू को डिवाइड कर लो, 0.5 आता है और ये 0.333 आता है। अब इनके बीच में कोई भी एक रैशनल नंबर ढूंढ लो, जैसे टू बाई फाइव करते हो तो ये आता है point four zero, point four zero वो इनके बीच में आता है, बिल्कुल आता है। One by five point two zero नहीं आएगा। थ्री बाई फाइव करेंगे तो थ्री बाई फाइव हो गया हमारा पॉइंट सिक्स, वो भी बड़ा हो गया। फोर बाई फाइव करेंगे पॉइंट एट, वो भी बड़ा हो गया। तो ऑप्शन आ गया ए। तो सबसे सरल तरीका है डिवाइड करके मन के अंदर, क्योंकि ये कितना आया देखो twenty by five, twenty by five यानी फोर बाई टेन, तो ये जीरो पॉइंट फोर आ गया ना, और ये क्या आ गया जीरो पॉइंट टू आ गया, ये जीरो पॉइंट सिक्स आ गया, ये जीरो पॉइंट एट आ गया, तो जीरो पॉइंट फोर ही तो इनके बीच में आ रहा है। सिंपल सी बात है, क्लियर है।
25, a quadrilateral having only one pair of opposite sides parallel, वो क्या होगा बताओ? जब दोनों पैरेलल होते हैं तो उसको पैरेललोग्राम, रेक्टेंगल, स्क्वायर या रोम्बस कहते हैं, लेकिन जब एक पैरेलल होता है तो उसको हम ट्रेपेजियम कहते हैं। ठीक है जी, kite like structure. Okay done है। ट्रेपीजियम के अंदर खाली one pair of opposite sides क्या होती है, पैरेलल होती है। ये दो ट्रायंगल दे रखे हैं, ए बी, ए बी जो है वो क्यू आर। अब देखो ये इम्तिहान की घड़ी है, corresponding word, corresponding word A B जो है वो क्यू आर के बराबर है, बी सी जो है वो पी आर के बराबर है, और सी ए जो है, अच्छा ए बी वो था, सॉरी सॉरी सॉरी, देखो ये जो ए बी है वो क्यू आर, ठीक है जी। अब जो सी ए है ये तीन, ये किसके बराबर आ गया, इसके बराबर आ गया। ओके, तो आप बताओ कौन से दो ट्रायंगल, कौन से दो ट्रायंगल आपस में क्या होंगे, सिमिलर होंगे। देखो कॉरेस्पॉन्डिंग देखना है तो वहीं से पता चल जाएगा, ऑप्शन से काम। अब यहाँ पर ऑप्शन, क्योंकि चारों के चारों ऑप्शन इससे, इन्हीं दोनों ट्रायंगल से मिलते जुलते हैं, तो क्या करेंगे, कॉरेस्पॉन्डिंग देखेंगे। क्या ए बी जो है वो पी क्यू के था? नहीं, बिल्कुल काट दो। क्या बी सी बी जो है, सी बी जो है वो पी आर के बराबर है, सी बी पी आर। चलो आगे देखते हैं। क्या बी ए जो है वो क्यू आर, बिल्कुल ठीक है। क्या सी ए जो है वो पी क्यू, यस। तो ये वाला ऑप्शन मुझे नजर आ रहा है, ये थोड़ा बहुत ठीक ठाक लग रहा है, ठीक है ना। यहां भी देख लो, क्या ए बी जो है वो आर पी के बराबर है? नहीं। क्या बी सी जो है वो पी क्यू के बराबर है? नहीं। तो ऑप्शन कौन सा आता है बेटा हमारा, बी। ठीक है जी, कॉरेस्पॉन्डिंग। अगर ये फिगर नहीं भी दी होती ना तो भी ये काम हो जाता, हो ही रहा था। हमने तो इसी को देख लिया ना कि जो ए बी है वो पी क्यू के बराबर ही नहीं है, तो कॉरेस्पॉन्डिंग वर्ड ही को अच्छे से संकेत नहीं कर रहा। तो ऑप्शन आ गया बेटा हमारा कौन सा, बी। तो यहाँ मैं आपको पहले ही क्वेश्चन, जब फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको कराया था आज, ये ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर भी मैंने आपको क्या कहा था कि कॉरेस्पॉन्डिंग वर्ड को जरूर देखो, ठीक है ना। आगे बढ़ेंगे। Number of irrational if it decimal representation is, एक नंबर इरेशनल कब होता है, जब उसके डेसिमल एक्सपेंशन क्या होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग, ये तो पता ही है। Non terminating non repeating decimal expansion जब होता है तो एक नंबर क्या बन जाता है, इरेशनल। रैशनल दो प्रकार का होगा, या तो वो रुक जाएगा या वो रुकेगा नहीं और रिपीट कर जाएगा, ठीक है जी, उसको बोलते हैं रैशनल। चलिए, X one Y one is a solution of the following, किसका सॉल्यूशन है, एक्स वन और वाई वन, वन और वन इसी का ही दिख रहा है बेटा, यहाँ तो नहीं आ रहा, यहाँ भी नहीं आ रहा और यहाँ पर भी नहीं आ रहा।
डाल डाल के देख लो ना, ऊपर ही डाला पहले ही मिल गया। देखो X one plus one, one plus one कितना हो गया, टू हो गया। बाकी आगे जाने की कोई जरूरत ही नहीं है, लेकिन अगर जाते हो तो चले जाओ। वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो, बराबर नहीं है। वन ये हो गया टू प्लस वन, थ्री होना चाहिए। यहाँ पर क्या हो गया, आ, ये थ्री होना चाहिए, लेकिन यहाँ टू दे रखा है। तो आपको हिट एंड ट्रायल से भी क्वेश्चन करने आने चाहिए, ठीक है ना। हिट एंड ट्रायल क्वेश्चन है ये। टू एंगल्स जिनका सम इज इक्वल्स टू 180 डिग्री है, उनको क्या कहते हो, तुम बताओ यार। जिन दो एंगल का सम 180 होता है उनको क्या कहते हैं बेटा हम, सप्लीमेंट्री एंगल्स। और जिनका सम 90 होता है उनको क्या कहते हो आप, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, ठीक है जी। अब एडजेसेंट एंगल्स भी जो होते हैं, लेकिन वो सिर्फ पैरेललोग्राम के 180 होते हैं। दो क्वाड्रिलेटरल के, एक एक क्वाड्रिलेटरल है, एक क्वाड्रिलेटरल है, ये दोनों पैरेलल नहीं है, तो इन दोनों का सम 180 थोड़ा ना होगा, ठीक है ना। तो answer is supplementary. Given X Y Z and S T U are congruent, किन दो क्राइटेरिया से होंगे? ये 12, ये वाई, ये 5, ये दिखाई दे रहा है ना आपको, दोबारा बना दें, चलो ये 12 आ गया, ये 90 आ गया, ये 5 आ गया, और ये 12 आ गया, ये 13 आ गया, और ये 90 आ गया। तो किन दो क्राइटेरिया से, S S S, R H S, S A S, A A S. तो देखो सिंपल सी बात यह है कि ये या, अच्छा ये वाला कितना होगा, 5 होगा पाइथागोरस थ्योरम से, ये कितना होगा 13। या तो आप इसको एस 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 से भी कर सकते हो, आप इसको आर एच एस से भी कर सकते हो, आप इसको एस ए एस से भी कर सकते हो, ठीक है जी। अब ये तीनों से ही हो पा रहा है, तो यहाँ एक कॉन्ट्राडिक्टरी क्वेश्चन है, ठीक है जी। The given X Y Z and S T U, X Y Z and S T U, हाँ तो यार ये तो दोनों से ही हो पा रहा है मेरे हिसाब से तो बिल्कुल। अगर मैं ये निकाल देता हूँ और ये भी निकाल देता हूँ तो ये दोनों से ही हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से तो S S S, R H S और एस एस क्वेश्चन में है गड़बड़ी, तो यहाँ पर ये पूछना चाहिए था किससे नहीं होंगे, triangle are not congruent by which, किससे कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे, तो वो था ए ए एस। यहाँ कुछ मिस्टेक है, चलो कोई बात नहीं, क्वेश्चन समझ में आ गया ना हमको, कॉन्सेप्ट तो हमारा स्ट्रॉन्ग है भैया। एरिया आ गया equilateral triangle, area of equilateral triangle having side A, formula बताया था क्या होता है, root three by four side का स्क्वायर, साइड क्या है ए, तो root three by four side का स्क्वायर। देखो यहाँ पे थोड़ा सा मेरे टाइपिस्ट ने गलती कर रखी है, पूरा रूट नहीं होता, सिर्फ ऊपर ऊपर रूट होता है, कोई बात नहीं, वो एक मैथ स्टूडेंट नहीं है तो उसने टाइपिंग में मिस्टेक कर दी, कोई बात नहीं, ठीक है जी। तो root three by four A square.
Semi perimeter of a triangle, क्या मजाक है भैया, सेमी पेरीमीटर ए दे रखा है, बी दे रखा है और सी दे रखा है। तो 15 और 25 40, 40 और 20 60, 60 का आधा कितना हो गया बेटा, 30 सेंटीमीटर। आपसे पूछा है सेमी पेरीमीटर, क्या होता है सेमी पेरीमीटर formula, A plus B plus C by two. ठीक है जी, मैं फिर कहूंगा इजी और मुश्किल क्वेश्चन डिपेंड करेगा आपके स्कूल के लेवल के ऊपर। हम्म, आपके स्कूल के लेवल के ऊपर। देखो मेरे पास भिन्न भिन्न प्रकार के स्कूल के बच्चे हैं, डीएवी के बच्चे आते हैं, जीडी गोइंका के आते हैं, हेरिटेज के आते हैं, आपके एरिया में भी कोई स्कूल हो, गवर्नमेंट भी है, केवी भी है, विद्या जैन है, एक्स वाई, बहुत सारे बच्चे आते हैं, बहुत सारे बच्चे आते हैं। ठीक है जी, जो मुझे अच्छा, अच्छा डीएवी का लेवल बहुत ज़्यादा है, जेवियर्स का लेवल बहुत ज़्यादा है। ठीक है जी, यही अगर मैं जीडी गोइंका या अगर, अ, सरकारी स्कूल या केवी की बात करूँ तो थोड़ा सा कम हो जाता है लेवल। ठीक है ना, तो नाइन्थ और इलेवेंथ के अंदर ना स्कूल पे भी बहुत बात डिपेंड हो जाती है, लेकिन कॉन्सेप्ट पे फोकस करेंगे। अगर आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हो, कोई प्राइवेट ट्यूटर से नहीं पढ़ रहे हो, तो कॉन्सेप्ट पे फोकस करना बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन अपने आप बनेंगे। ठीक है ना, ये एक हिस्टोग्राम दे रखा है, आई होप हिस्टोग्राम क्लियर है, थोड़ा बहुत तो क्लियर ही है। कह रहे हैं histogram below shows the number of visitor of a museum on different number of days, which of the following the correct about this histogram. There were about 80 to 90 visitor for 12 days at the museum. 12th day, 12th day 80 to 90, ये आया 80 टू 90, बिल्कुल बात सही है भैया, ये आ गया लगभग 12 ही है, 80 टू 90, ठीक है जी। There were about 60 to 70 visitor at 5, 60 to 70 पर 5 है, ये बात भी ठीक है, ये बात भी ठीक है, 60 टू 70 पर 5 है। There were about 120 to 140 visitors for 6 days. 120 to 140, 120 to 140, ये बात तो रॉन्ग है, ये बात रॉन्ग है। और, अ, 60 टू 70 वाली बात तो ठीक थी 5, और 80 टू 90 वाली बात क्या थी हमारी, ये वाली रॉन्ग थी, तो ये भी बात रॉन्ग है। लास्ट वाली चेक कर लो, 100 टू 120 26 डेज, 100 टू 120 नहीं तो दोनों ही आ गया ना, ये भी गलत है, तो ऑप्शन आ गया बेटा बी। जस्ट आपको देखना है और उसको क्या कर देना है, सॉल्व कर देना है। क्लियर है बेटा? आगे बढ़े, चलिए आगे देखेंगे। देखो, the region between a chord, And either of the arc, देखो ये एक सर्कल है, ये एक कॉर्ड है, अब आर्क ये भी है और आर्क ये भी है, कोई भी एक आर्क ले लो, ये ले लो, इनके बीच का जो रीजन है इसको क्या कहते हैं? इसको आर्क कहते हैं, सेक्टर कहते हैं, सेगमेंट कहते हैं या सेमी सर्कल कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? सेगमेंट। क्या कहते हैं? सेगमेंट। अगर डायामीटर होता, अगर ये डायामीटर होता तो हम इसको क्या कहते हैं? सेमी सर्कल कहते हैं। क्लियर है? ये भी क्या है? सेक, ये भी क्या है? सेगमेंट है, और ये भी क्या है? सेगमेंट। ये मेजर है और ये माइनर है, इसको माइनर कहते हैं और इसको मेजर कहते हैं, लेकिन शेप क्या है बेटा इनकी? सेगमेंट ही है। ठीक है जी, डन है, आगे बढ़े। The curved surface area of a right circular cone जिसकी स्लांट हाइट 10 है एंड बेस रेडियस 7 है, सी एस से, तो पाई आर एल होता है बेटा, पाई आर एल, तो पाई आर कितना है बेटा हमारा 7 और हाइट कितनी है 10, तो आंसर आ गया 220 सेंटीमीटर स्क्वायर। अच्छा, ऊपर सेंटीमीटर दिया हुआ है, नीचे मीटर दिया हुआ है, कोई बात नहीं, यहाँ भी सेंटीमीटर ही कर लो, तो 220 सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया क्यूब। ये भी गड़बड़ दे रखी है, मिसप्रिंटिंग है ना यहाँ पर। क्या होगा बेटा? 220 सेंटीमीटर स्क्वायर, आपको कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है, तो वो क्यूब में नहीं हो सकता, मिसप्रिंटिंग है या टाइपिंग है। Find the value of x, x की वैल्यू निकालनी है, एल जो है वो एम के क्या है? पैरेलल है। तो बेटा अगर आपको दिख रहा हो, बिल्कुल दिख रहा होगा, 120 ट्वेंटी माइनस एक्स प्लस फाइव एक्स का सम कितना होगा? 180। ये है बेटा को इंटीरियर या सप्लीमेंट्री एंगल्स। ठीक है जी, कितना आया बेटा? 120 plus four x is equals to one eighty आ गया, four x is equals to sixty आ गया, एक्स की वैल्यू आ गई 15 डिग्री। कितनी आ गई बेटा? 15 डिग्री। ओके, देखो क्वेश्चन करने से कॉन्सेप्ट तो बहुत सारे रिवाइज हो जाते हैं भाई, मैं तो ये मानता हूँ। बताओ भाई डिग्री, आप लोग बताओ क्या होती है डिग्री? डिग्री का मतलब होता है हाईएस्ट पावर। क्या होता है? हाईएस्ट पावर ऑफ पॉलिनोमियल। तो इसकी हाईएस्ट पावर कितनी है बेटा? 4। तो आंसर आ गया 4। क्लियर है? आगे बढ़े। Abscissa of a point is minus seven and ordinate is two. तो कोऑर्डिनेट क्या होंगे बेटा? Minus seven comma two. Simple सा क्वेश्चन है भाई, बहुत ही सिंपल है। A linear equation this has कितने सॉल्यूशन? इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। ये भी बात आपको पता है भाई, जो बात हमको पता आपको पता है, उसको खींच के क्या फायदा, जल्दी जल्दी निपटाओ ना, बात समझ में आ गई। इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन होते हैं, और अभी हाल ही में मैंने ये चैप्टर भी आपका अपलोड किया था। इन अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, क्या होता है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल? अपोजिट एंगल का सम 180, one angle measure 119, then what is the measure of opposite? देखो 119 अपोजिट एंगल एक्स ले लो, उसका सम कितना होता है 180। यही तो है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की पहचान।
तो 180 में से 119 माइनस हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा बेटा हमारा ये 61 डिग्री। कितना आ जाएगा? 61 डिग्री। क्लियर है? ओके, लिख दूं यहां पर भी। चलो जी, Abscissa of a point is the distance of a point from, देखो जो एब्सीसा होता है जैसे x कॉमा वाई जो होता है, ये कहां से दूरी नापी जाती है? ये होती है बेटा y एक्सिस से। This is distance from y axis, और ये जो होता है ये होता है डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस। ठीक है जी, याद रखेंगे। तो अगर हमारा एब्सीसा जो है यानी आगे वाला डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस होता है। क्लियर है, डन है, याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे। द मेजर, आगे एक और इक्वल, मैंने कहा ना तीन क्वेश्चन है इक्विलेटरल ट्रायंगल के। कह रहे हैं measure of each side of an equilateral triangle whose area is root three centimetre square. तो एरिया गिवन है आपको, आपको साइड बतानी है। एरिया का formula root three by four, side का square is equals to root three, cancel हो गया। तो जो साइड का स्क्वायर है इज इक्वल्स टू फोर हो गया, स्क्वायर वहां जाके अंडर रूट लग गया, तो आंसर आ गया टू सेंटीमीटर। क्या आया बेटा? टू सेंटीमीटर। कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, आपको एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल याद होना चाहिए। अब क्लियर है? If a chord of a circle is equals to its radius, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है देखना। एक कॉर्ड जो है उसका रेडियस के सेम है, यानी ओ ए और बी, ये हमारी NCERT का भी क्वेश्चन है। ओ ए, ए बी और ओ बी तीनों बराबर हैं, तो कह सकते हो triangle O A B is an equilateral triangle. ये क्या है? एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो आपको बताना है मेजर सेगमेंट में एंगल कितना सबटेंड हो रहा है। भाई अगर ये 60 है तो ये वाला कितने का होगा? अगर अंदर कौन सा सेगमेंट, मेजर सेगमेंट में कितना एंगल सबटेंड किया जाएगा, तो वैसे देखा जाए तो 60 डिग्री होगा या माइनर ही होना चाहिए। क्या होना चाहिए? माइनर ही होना चाहिए, ठीक है ना। तो आंसर आ गया 60। मेजर बोलते हैं तो देखा जाए तो वो आएगा हमारा, आ, 300 डिग्री, लेकिन हमें ऑप्शन नहीं दे रखा तो माइनर ही होगा, तो आंसर आ गया 60। कॉन्सेप्ट समझेंगे, ओ ए, ओ बी और ए बी तीनों बराबर है, तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया। अब उसके अंदर तीनों एंगल क्या होते हैं? 60 डिग्री के होते हैं, तो ये एंगल आ गया हमारा 60 डिग्री का। क्लियर है? Graph of the given, graph given below shows the frequency distribution of 22 teachers in a school. The number of teachers whose age is less than 40 years. 40 से कम साल, 40 से कम साल, तो दो ये हो गई, कलर चेंज करता हूँ, दो टीचर्स तो ये हो गई, फिर ये कितनी हो गई बेटा चार, ये कितने हो गए हमारे तीन, ये कितने हो गए बेटा हमारे छः, दस, पंद्रह टीचर्स हो गए। कितने हो गए बेटा? 15 टीचर्स। ठीक है जी, तो ये ऑप्शन आ गया, सिंपल है। तो मतलब वन मार्क में ग्राफ बनाना तो बोलेंगे नहीं, उससे ग्राफ से क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपसे।
रैशनलाइजिंग द डिनोमिनेटर, तो हमारा डिनोमिनेटर क्या बचेगा? तो देखो अगर हम इसको रैशनलाइज करते हैं, अब रैशनलाइजेशन करना सबको आता है, three root three plus two root two, three root three plus two root two, ऊपर को छोड़ दो, हमें ऊपर का लेना देना नहीं है, डिनोमिनेटर को लेना देना है, a minus b a plus b, तो a square minus b square. Time waste क्यों करना ऊपर को सॉल्व करके, ठीक है ना। तो यहाँ पर आया नाइन का थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और ये आया एट, तो आंसर आ गया नाइनटीन। तो डिनोमिनेटर क्या बना बेटा हमारा नाइनटीन। रैशनलाइजेशन तो आता है ना सबको, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Two acute angles of a right triangle are equal, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये दोनों एंगल इक्वल हैं और ये कितने डिग्री का है नाइनटी, तो ये फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव के होंगे, ऑब्वियस सी बात है ना यार। ये कितने के होंगे बेटा हमारे फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव, ठीक है जी, बड़े आगे। Any solution to this linear equation in two variable in the form of क्या होगा? देखो y है नहीं, तो यानी आप y को कुछ भी पुट कर लो तो x क्या आने वाला है, x की वैल्यू आ गई माइनस नाइन बाई टू और y की वैल्यू एनी नंबर, कुछ भी पुट कर लो वो तो जीरो ही है उसका कोफिशिएंट। तो आंसर आ गया a, x आ गया माइनस नाइन बाई टू और y एनी नंबर यानी m से रिप्रेजेंट किया हुआ है। Y जीरो नहीं है, y कुछ भी डाल लो, y वन डाल लो, टू डाल लो, थ्री डाल लो, माइनस में डाल लो, फ्रैक्शन में डाल लो, डेसिमल में डाल लो, बार में डाल लो, कुछ भी डाल लो, तो ये हमारा नष्ट ही होना है क्योंकि उसके साथ कोफिशिएंट क्या है, जीरो है। ठीक है जी, अच्छा क्वेश्चन है, बच्चे समझ नहीं पाते इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है। ये क्वेश्चन तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं तो कह रहा हूँ ये क्वेश्चन जरूरी नहीं है वन मार्क में आएगा, it can come in one two इधर थ्री मार्क्स ऑल्सो। ठीक है जी, तो क्या है, x minus one by x की वैल्यू दे रखी है फिफ्टीन बाय फोर, आपको x plus one by x की निकालनी है, squaring both side, a square plus b square minus two a b is equals to two twenty five by सोलह आ गया, कट जाएगा, टू यहाँ के प्लस हो जाएगा, तो x square plus one by x square की वैल्यू आ गई टू ट्वेंटी फाइव बाई सोलह प्लस दो, which is two twenty five plus बत्तीस अपॉन में सोलह, यानी टू फिफ्टी सेवन अपॉन में सोलह आ गया। ये वैल्यू आई है बेटा मेरी x square plus one by x square की, लेकिन मुझे ये नहीं निकालनी। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में खाली इतना ही पूछा होता है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा एक्स्ट्रा पूछा हुआ है, तो आपसे वैल्यू निकालने को बोला है x plus one by x की। इसके स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, a square plus b square plus two a b ये भी कट गया। इसकी वैल्यू कितनी हमारी? 257 बाई सोलह प्लस दो, 257 प्लस बत्तीस अपॉन में सोलह, तो ये आ गया x plus one by x का होल स्क्वायर। कितना आया बेटा? 289 बाई सोलह, स्क्वायर वहाँ जाकर क्या हो जाएगा? अंडर रूट, ये आ गया सत्रह बाय चार। क्या आ गया? सत्रह बाय चार। ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, डन है। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है। अब यहाँ से आपसे क्यूब की वैल्यू पूछ सकता था, वो सिर्फ एक्स स्क्वायर की वैल्यू भी पूछ सकता था, कुछ भी पूछ सकता है वो आपसे। क्लियर है, डन है। चलिए इसकी वैल्यू बताइए, मैं क्वेश्चन रीफ्रेम करता हूँ। 256 एक्स की पावर 16, 81 वाई की पावर 4 की होल पावर है माइनस वन बाय फोर। तो सबसे पहले तो पावर नेगेटिव है, उसको रेसिप्रोकेट करना पड़ेगा। तो 81 y की पावर 4, 256 x की पावर 16 की पावर वन बाय फोर, ये होता है 3 की पावर 4, चेक करो, थ्री वाई की होल पावर 4 इंटू में वन बाय फोर, ये होता है 4 की पावर 4 और एक्स स्क्वायर की पावर 4 की इंटू में वन बाय फोर, ये कटा ये कटा, थ्री वाई अपॉन में फोर एक्स स्क्वायर का बस फोर एक्स स्क्वायर, तो ये आया हमारा, हाँ जी, थ्री वाई अपॉन में फोर एक्स स्क्वायर आया। ढूंढो, थ्री वाई अपॉन में फोर एक्स स्क्वायर, पावर सोलह थी, अच्छा तो चार आएगा बेटा, मैं आठ समझा था, तो ये चार आएगा। फोर की पावर फोर होगी तभी तो सोलह बनेगा ना, ठीक है, तो ये चार आएगा। थ्री वाई अपॉन में फोर एक्स की पावर फोर, ये ऑप्शन आ गया हमारा बी ऑप्शन। ठीक है जी, laws of exponents and power. चलिए आखिरी क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत आसान है। Opposite sides of a quadrilateral have, opposite sides of a quadrilateral, इन दोनों में क्या कोई कॉमन पॉइंट होगा? Two common point, no common point, one common point, infinite common point. Answer is कोई भी कॉमन पॉइंट नहीं होगा अपोजिट साइड्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल के अंदर। बात समझ में आ गई, सॉर्टेड है, क्लियर है, डन है। तो बेटा अब ये मत देखो कि सर आसान क्वेश्चन भी बहुत सारे थे, मुश्किल भी बहुत सारे थे, मेरे पेपर में क्या आएगा। It totally depends on your school level, ठीक है ना, पहली बात। दूसरी बात, आप क्वेश्चन पे ध्यान दे ही क्यों रहे हो, आपको ध्यान किस पे देना है बेटा, कॉन्सेप्ट पर देना है। अब आप ये समझ गए होंगे किन किन कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, तो उस कॉन्सेप्ट पर धावा बोलो जाकर, एटलीस्ट इजी क्वेश्चंस के ऊपर तो ध्यान। देखो आपको समझ में आ गया कि क्वाड्रिलेटरल जो चैप्टर है या जो हमारा ट्रायंगल्स चैप्टर है उससे बहुत कम mcq बन रहा है। ज़्यादा mcq किससे बन रहा है, पॉलिनोमियल से, रियल नंबर यानी जो आपका पहला चैप्टर है number system से, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल से, प्रोबेबिलिटी से भी बनता है, लेकिन वो आउट ऑफ सिलेबस है, तो वरना प्रोबेबिलिटी से भी बहुत सारे बनते थे। स्टैट से बन रहा है, आप देख रहे हो। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम से इतना नहीं बन रहा क्योंकि उसका बड़ा क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। स्टैट से बन रहा है, तो ये छोटे छोटे चैप्टरों से ही आपका क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है ना। हिरॉन से बन रहा है। ओके, डन है। तो अगला लेक्चर जो हम लेकर आएंगे आपके लिए, उसके अंदर होंगे आपके केस स्टेट, जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आपको बहुत तंग कर रहे हैं ना, वो भी लेकर आऊँगा पचास और। अब थोड़ा लेवल ऊपर बढ़ा दूंगा कि ताकि मॉडरेट लेवल भी आज करा दिया, थोड़ा सा हाई लेवल के क्वेश्चंस भी मैं आपको अगली क्लास के अंदर ज़रूर, अगली से अगली क्लास के अंदर ज़रूर कराऊंगा, ठीक है जी। इतनी प्रैक्टिस करें, प्लस जो कॉन्सेप्ट इसके अंदर इन्वॉल्व है उसको आप और ब्रश अप करें। मिलूंगा अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, have a nice.